नमस्कार मित्रूंग अक्सर आपने देखा होगा कि कुछ लोग अपनी समस्या को कहते हुए अपने दर्द को कहते हुए बात बात पे रोने लगते हैं और ऐसी इस्थिती इसलिए आती है कि वह अपनी दर्द को इतना ज्यादा समवेदन शील समझते हैं कि उन्हें ऐसा लगता है कि उनके जीवन में बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो गई है और इस कारण से वाश शरीर के अंदर अपनी उस भावना को रोक नहीं पाते हैं और ऐसे कई लोग आपके जीवन में जरूर गुजरे होंगे जो अपनी बात कहते कहते रुआसे हो जाते हैं किसी आफिस में जाते हैं किसी अपनी समस्या को किसी अधिकारी के सामने बताते हैं घर में किसी बड़े को अपनी समस्या बताते हैं तो अपनी बात को कहते कहते अचानक पो रूने लगेंगे या रुआसे हो जाएंगे या उनका गला भराएगा और ऐसी समस्या वैसे तो जादत तर 90 प्रिश्चत मामलों में माइलाओं के साथ होती है लेकिन 10 प्रिश्चत कूर Après्शों के साथ भी होती है यदे ऐसी कोई समस्या आती है जिसमें आप अपनी बात को कहते हुए रुआसे हो जाते हैं या आपके आँखों में आसु आ जाता है या गला भर जाता है तो ऐसी स्थिती में आपको पलसा टिला 200 में होमेपैथिक मेडिसिन याद रखना चाहिए हपते में एक बार चार बूंद इसे कम से कम छे हपते तक लेना चाहिए इस दवा के लगातार प्रियोग से या फिर आपकी इस्थितियों में जब तक मानक अस्तर पर सुधार ना हो जाए तब तक आप इसे हफते में एक बार ले सकते हैं तो आप जो ये बात करते हुए रोने लगते हैं रुआसे हो जाते हैं गला भर आता है इन सारी समस्याओं से आपको निजात मिल जाएगी वैसे आप इस बात के लिए किसी प्रसिक्षित होमेपैत से भी सलह ले सकते हैं लेकिन आप पलसा टेला 200 को हमीशा इस स्थिती के लिए याद अवश्य रखें